Hello ji, Asalm-o-Alikum. तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आजकल का मौसम जो है ना वो बड़ा ही प्यारा और सुहाना सुहाना सा होता है। सुबह का टाइम हो या शाम का टाइम हो तो काफ़ी मज़ा आता है। और अपने गार्डन में तो मैं ज़रूर जाती हूँ। ऐसा मौसम होना तो और ज़्यादा दिल करता है कि बंदा गार्डन में जाए। और साथ ही जी अब तो मैं कंसिस्टेंसी से कोशिश करती हूँ कि अपना अपने डेली व्लॉग्स अपलोड करूँ। और आप में से कौन है जो कि डेली व्लॉग्स देख रहा है रूटीन से ही, जल्दी से नीचे कमेंट कर दो ताकि आप लोगों का कमेंट देखकर ना मुझे और ज़्यादा खुशी हो और फिर मुझे और ज़्यादा मतलब अंदर से फीलिंग्स आएँ कि रोज़ाना ही मैंने व्लॉग अपलोड करना है। बाकी मेरे प्यारे प्यारे से प्लांट्स आप लोग देख लो क्योंकि काफ़ी टाइम से इनकी मैं ना क्लिप्स वगैरह ऐड नहीं कर रही थी तो आप लोग काफ़ी इनको मिस कर रहे थे। चलें जी बताती हूँ मैं आपको एक मज़े की बात। सुबह सुबह पीती हूँ जी मैं एक गिलास भर के पानी। अच्छा, इस पानी की जगह काफ़ी लोग पीते हैं ल्यूकवार्म वाटर, कुछ लोग ग्रीन टी पीते हैं और कुछ लोग ना गर्म पानी के अंदर डालकर पीते हैं लीमू और हनी वगैरह। वैसे आप लोगों को कुछ और नहीं करना तो सिंपली सुबह सुबह उठ के पानी पी लिया करो, क्योंकि पूरी रात आप पानी नहीं पीते हो, थोड़ा सा ना डिहाइड्रेटेड हो जाते हो। सो सुबह सुबह पानी पिया करो, पानी की कमी पूरी हो जाएगी और आप एकदम से एनर्जाइज्ड हो जाओगे। और ये काफ़ी अच्छा होता है। इस तरीके से जब आपको पता होता है ना कि आपने पानी पीना है तो आपके पानी की कमी नहीं होती और गर्मियों में तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद लेकर मैं बैठ गई थी अपनी टू do list. अच्छा, कुछ चीज़ें जो है ना मेरे व्लॉग्स में आपको काफ़ी टाइम दिखेंगी और वो ना इतनी इंपॉर्टेंट हैं इसलिए आपको बार बार नज़र आती हैं। सो उनमें से एक ही टू do list भी है। कल वाले मैंने अपने सारे काम चेक किए थे और ऐसे काम जो कि मैं कल करना भूल गई थी उनको मैंने आज के लिए लिख लिया था ताकि आज के दिन में वो काम हो जाए। बाय the way आज के दिन में काम तो है ना थोड़े से मैंने कम कर दिए थे क्योंकि आज मुझे जाना था अम्मी के घर। सो मैंने अपने बाकी काम जितने मुझे जब फटाफट से करने थे वो मैंने राइट डाउन कर दिए थे। बाकी आप लोगों में से कौन-कौन टू do list use करता है कमेंट्स में बताना, और अगर आप नहीं यूज़ करते तो यूज़ करके देखो, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। ये रहा जी हमारा सिंपल सा नाश्ता। मैंने सोचा आप लोगों को ये भी दिखा दूँ। और आज मैंने सोचा था कि जल्दी से मैंने अपने ना बालों में लगाना है एक अच्छा सा हेयर मास्क, और ये सबसे ईजी वाला हेयर मास्क है। वैसे मैंने अपने बालों पर कभी भी बाज़ार से लिया हुआ हेयर मास्क यूज़ नहीं किया, और बाकी ये जो घर पे बने हुए मास्क होते हैं ना ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं। मैंने बस एक एलोवेरा का पत्ता लिया था और फिर इसके पल्प निकाल लिया था बहुत ही इजी तरीके से। और ये देखें, ये है जी थोड़ा सा अनियन का जूस, इसमें ऐड किया था मैंने एलोवेरा का पल्प, और फिर जी इसके अंदर ऐड करनी है हम लोगों ने दही। ये तीनों चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। बाकी ये जो अनियन है ना ये हमारे गिरते हुए बालों को रोकेगा। मेरे बाल ना काफ़ी ज़्यादा गिर रहे थे और एक टाइम पे जब मेरे बाल शुरू में गिरना स्टार्ट हुए थे ना तब भी मैंने अनियन ऑयल लगाया था, उससे मेरे बाल काफ़ी क्योर हो गए थे। और अब मैंने सोचा है कि चलो ना इसको ना एक मास्क के अंदर यूज़ करके देखते हैं।
इनफैक्ट ये काफ़ी वर्क करता है। अनियन जो है ना बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपके बाल गिरे हैं ना तो आप अनियन का जूस निकाल लो और उसके अंदर ना आप सिंपल जो ऑयल यूज़ करते हो वो मिक्स करके ना अपनी ऑयलिंग कर लो, बहुत ज़्यादा अच्छा इफेक्ट होता है। इवन आपको पहले वॉश में ही नज़र आएगा। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसके अंदर ना मैंने थोड़ा सा कैस्टर ऑयल मिक्स किया था, क्योंकि ये स्प्लिट एंड्स के लिए, यानी आपके बाल वो जो दो मुँह वाले हो जाते हैं ना, उनके लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन इसको आपने डायरेक्ट यूज़ नहीं करना, आप किसी ऑयल में मिक्स कर लेना या फिर हेयर मास्क के अंदर डाल लेना। बाकी मास्क की कंसिस्टेंसी चेक करो, बड़ी मज़े की हो गई थी। इसे मैंने अपने बालों पर लगाया था और फिर काम शाम करने के बाद मैं फ़्रेश हो गई थी, मेरे बाल काफ़ी मज़े के फील हो रहे थे। अच्छा ये ड्रेस देख लो, वैसे मैंने आप लोगों को जो ड्रेसेस वाली वीडियो दिखाई थी ईद के ड्रेसेस में ही ये ड्रेस था। सो मैंने आज यही निकाला था because मुझे ना कुछ डार्क कलर में चाहिए था। मुहर्रम में तो मैंने ब्लैक ड्रेस ही पहना था और अब मुझे ना कुछ और चाहिए था, सो फिर ये वाला मुझे ठीक लगा कि बाकी ड्रेसेस बहुत ब्राइट थे। इस सालन ना खाला ने तब तक प्रिपेयर कर दिया था जितनी देर में मैं फ़्रेश होकर आई थी। और ये हैं जी टिंडे, किस किस को मसला है टिंडों से और किस किस को अच्छे लगते हैं बता दो। हमें तो भाई ऐसी देसी सालन अच्छी लगती हैं क्योंकि ये बचपन से ही हम लोग खाते आ रहे हैं और जो जो चीज़ें हम बचपन से खाते हैं ना वो चाहे जितनी बार भी खा लें वो उनसे ना एक कंफर्ट जोन बन जाता है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही होती हैं। अच्छा मैं अम्मी के घर आ गई थी और उसके बाद एकदम से बादल छा गए थे, बड़ा ही प्यारा सा मौसम हो गया था और एकदम से इतनी ठंड लग रही थी कि दिल कर रहा था बंदा रज़ाई में घुस जाए। वाकई लग रहा था कि अब तो बस सर्दियाँ ही रह जाएंगी, पर कहाँ ऐसा होता है। अच्छा जी, मौसम की मुनासबत से मैंने बनाई थी चाय और इसे इंजॉय किया था इस केक के साथ में। केक और चाय का कॉम्बिनेशन जो है ना बहुत ज़्यादा मज़े का है और साथ में बारिश पे इंजॉय करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत प्यारी बारिश थी और साथ में हवा भी इतनी मज़े की चल रही थी ना, मौसम बहुत ही ज़्यादा प्यारा हो गया था। किस किस के यहाँ कल बारिश आई थी जल्दी से कमेंट्स में मुझे बता देना। बाकी मैं एवें ही बारिश में इंजॉयमेंट कर रही थी, फिर मैंने सोचा कि चलो थोड़ी सी आपसे वो वाली क्लिप्स भी शेयर कर दूँगी जिनके अंदर वाकई में मैंने शूज़ वगैरह पहन रखे हैं, क्योंकि वीडियो बनाते बनाते मुझे ख्याल गया कि भाई मैंने शूज़ नहीं पहने हुए, because shoes उतार के जो फ़र्श की ठंडक फ़ील करने का मज़ा आ रहा था ना वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी आप लोग भी इन बादलों को देखो, अगर आपके यहाँ बारिश नहीं हुई तो। मैं अपना कुरेशा भी करी थी, साथ ही लाज ले आई थी पकोड़े। सो लाज मेरी कज़न है और ये पकोड़े जो थे ना मिर्च वाले पकोड़े थे, अनियन वाले थे और साथ में आलू वाले थे। बहुत ज़्यादा मज़े आ गया था इन पकौड़ों को खा के और साथ में हम लोगों ने कोल्ड ड्रिंक भी इंजॉय की थी। बाकी मौसम में जो हम लोग पकौड़े खाते हैं ना उसका अलग ही मज़ा होता है, नॉर्मल में जो हम खाते हैं वो तो अलग ही होते हैं, लेकिन ये वाले पकौड़े ना एक अलग ही मतलब फ़ील आता है इनको खाकर। सो किस किस ने ये चीज़ ट्राई किया, मतलब बारिश हो तो बस पकौड़े खाने हैं। वैसे बचपन में ऐसा नहीं होता था, लेकिन जब हमने मेरी कज़न्स ने पकौड़े बनाना सीखे और हमारी जॉइंट फैमिली है तो कभी किसकी बारी होती थी, कभी किसकी बारी होती थी कि पकौड़े बनाने हैं, कोई बंदा चाय पिलाएगा। सो हम लोग ना साथ में खूब इंजॉय करते थे। बचपन तो हमारा बहुत मज़े का था। सो, उसके बाद हम लोगों ने क्या खाया था खाना। सो ये लंच भी था, डिनर भी था, बीच में हम लोगों ने खाया था। अंडा बनाया था हम लोगों ने, चटनी थी और फुल और मक्खन के साथ में हमने सब कुछ इंजॉय किया था।
पकौड़े देखकर अब्बास को भी जोश चढ़ गया था कि उसने भी पकौड़े बनाने हैं, सो उसने ये मिर्च वाला पकौड़ा बनाया था जिसको हम लोगों ने इंजॉय करके खाया। और अम्मी ये पकौड़ा दिखा रही है हमें कि कितना मज़े का पकौड़ा है, क्योंकि मिर्च वाले पकौड़े से ना एक अलग ही मज़ा आता है, वो लोग जो स्पाइसी खाते हैं। अच्छा, यहाँ पे हमें ना लेट नाइट क्रेविंग्स हो रही थी, हमने सोचा कि हम लोग बनाएंगे Momos. सो आज मैंने सोचा कि इसकी फुल recipe आप लोगों से मैं ज़रूर शेयर करूँगी। सो आप लोगों ने ले लेनी है इस तरीके से बंद गोभी, साथ में मिर्ची, इस कुछ लहसुन की कलियाँ और साथ में प्याज। अच्छा, इसके अंदर आप लोग गाजर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन सीज़न नहीं है। बाकी ये जो चीज़ है ना, ये बड़ी काम की चीज़ है। इससे देखो इत-, ऐसे आराम से आप इससे पतली पतली सी गोभी काट सकते हो, वरना तो बस कट करते रहो कट करते रहो, इतना टाइम लगता है। इसको बस आपने ऐसे खींचना है और रेडी हो जाएगी हमारी गोभी हमारे Momos बनाने के लिए। सो, इसके अंदर पहले हम लोग प्याज, लहसुन और मिर्ची से करना मतलब तड़के वाली चीज़ों को बना लेते हैं। उसके बाद मैं इसके अंदर गोभी भी डाल लूँगी। बाकी ख्याल करना है इसकी ब्लेड्स थोड़ी छोटी हैं, सो छोटा छोटा डालना। अगर अटक रही हो कोई चीज़ तो खोल कर उसके रास्ते से मतलब हटा लेना, छोटा कर लेना। थोड़ा सा ख्याल रखोगे फिर आपको ना ऐसे बारीक बारीक सी चीज़ें मिल जाएंगी ना, जिनसे Momos तो बहुत ज़्यादा मज़े के बनेंगे। बाकी अगर आप में से किसी को Momos खाने का शौक़ है ना, सो ये चीज़ आप लोग ले लो, because इस सारी चीज़ों को बहुत पत-, बारीक बारीक काटने में ना बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। बाकी देखो इसको रखना है ऐसे, मैंने इसको तकरीबन काउंट किया था थर्टी टाइम्स मैंने इसको ऐसे ऐसे किया था, तो ये आराम से कट गया था। देखो बीच में भी आपको नज़र आ रहा होगा कि इसने काफ़ी बारीक काट दिया है। और ये इतने मज़े की चीज़ है कि बिजली का काम शाम भी इसके अंदर नहीं है और आप साथ में भी कहीं भी लेके जा सकते हो। बहुत ज़्यादा मज़े की चीज़ लगी है मुझे। वैसे ही मैंने अपनी शादी के टाइम पर ली थी, लेकिन यूज़ में मेरे ये आजकल में आ रही है। और फिर ऐसे ही मेरा ख्याल गया कि इससे Momos तो भाई कमाल के बनेंगे। बाकी आप लोगों में से ऐसा कौन है जिसने Momos कभी भी ट्राई नहीं किया, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में Momos मिलते ही नहीं हैं। बाकी जो मेरे जैसा बंदा होता है जिसने सोच लिया होता है कि भी मैंने चीज़ खानी है तो बस खानी है, तो वो तो बंदा खा ही लेता है। एक मिर्ची भी रह गई थी, सो इसको हम लोग ना गोभी के साथ में काट लेंगे। ये देखें भाई हमारा मज़ेदार सा रेडी हो चुका है तिड़के का सामान। सो इसको भी हम लोग डाल देंगे। बाकी Momos की जब आप फिलिंग रेडी करते हो ना, सो उसको आप लोगों ने थोड़ा ना फीके वाली साइड पे रखना होता है, मतलब नमक, काली मिर्च, ये सारी चीज़ें डालनी होती हैं। बहुत ज़्यादा स्पाइसी अगर आपका दिल करे तो आप उसके अंदर ग्रीन चिलीज़ ऐड कर देना। वैसे इसकी जो चटनी होती है ना Momos की, वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी होती है, इसलिए अम्मी ने अब हमें बैन कर दिया है वो चटनी खाना। अब वो चटनी हम लोग बनाते भी नहीं, क्योंकि लास्ट टू टाइम्स वो इतनी ज़्यादा स्पाइसी हो गई थी कि अम्मी ने कहा था हाथ भी नहीं लगाना, इसे मैं कहीं ठिकाने लगा दूंगी। अब आज मेरी वीडियो बनाने के साथ साथ मेरी वीडियो देख भी रहा था, तो चलो अब मैं आपको Momos की फिलिंग बनाना सिखाती हूँ। सो यहाँ पे हम लोगों ने तेल ऐड कर दिया है। तेल आपने बहुत कम ऐड करना होता है। अगर आपका अच्छे वाला नॉन स्टिक है, इस नॉन स्टिक को पता नहीं क्या हो गया है, बहुत ज़्यादा चिपकता है। सो अब इसके अंदर हम लोग ऐड कर देंगे प्याज, इसके अंदर है जी लहसुन और मिर्ची वाला पेस्ट जो हमने अभी अभी प्रिपेयर किया था।
अब इसके अंदर हम लोग चम्मच चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे लग ना जाए। अगर आपका अच्छा वाला नॉन स्टिक है तो बिल्कुल नहीं लगेगा। ये वाला हमने शायद ख़राब कर दिया। अब इसके अंदर मैंने गोभी भी ऐड कर ली थी क्योंकि ये सारी चीज़ें ना जल रही थी, पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गया था। वैसे आप उसके अंदर भी नमक मिर्ची वगैरह ऐड कर सकते हो, हम ना इसमें अंदर एक ही बार ऐड कर देंगे। अच्छा, जो ऑथेंटिक Momos की रेसिपीज़ वगैरह मैंने देखी है उसके अंदर ये होता है कि आप लोगों ने इसको मतलब जो गोभी होती है उसे सिर्फ सौते करना होता है, थोड़ा सा क्रंच रहने देना होता है, मतलब थोड़ा पकाना होता है। सो हम लोग तो इसको थोड़ा एक्स्ट्रा पकाते हैं क्योंकि बस हमें पसंद ही इसी टाइप का है। बाकी इसकी फीलिंग आप लोग चिकन की कर सकते हो, कोई और कर सकते हो, बस मसाला जो है ना उसको आपने इस टाइप का रखना है कि इसके अंदर हमने चाइनीज़ नमक डाला था, नमक डालना है आपने इसके अंदर, साथ ही इसके अंदर काली मिर्च, सोया सॉस डालना है, इसके अंदर हल्दी और कोई खड़े मसाले शसाले ऐड नहीं करने, वरना आपको इसके अंदर से Momos वाला अच्छे वाला टेस्ट जो है वो बिल्कुल नहीं आएगा। साथ ही मैं आप लोगों को बताना भूल गई थी कि इसका आटा मैंने कैसे प्रिपेयर किया था। सो इसके अंदर सिर्फ नमक डालना है, ऑयल कोई और चीज़ बिल्कुल भी नहीं डालनी, बस उसको हम लोगों ने पानी से गूंद लेना है। नॉर्मल पानी लेना है, थोड़ा सा ना सख्त आटा गूंदना है, बहुत ज़्यादा सख्त भी आप लोगों ने आटा बिल्कुल भी नहीं गूंदना। सो यहाँ पर ये हमारे Momos की फिलिंग भी ऑलमोस्ट रेडी है, हम बस ढक्कन लगा के थोड़ा सा इसको पका लेंगे। सो फाइनली ये रेडी हो चुकी है। अब हम ना इसको ठंडा होने देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि हम लोग इजीली अपने Momos को ना फिल आउट कर सकें। सो इस टाइम के अंदर मैं सर्च करूँगी कि हम लोग किस तरीके से एक जुगाड़ू तरीके का मोल्ड बना सकते हैं। सो मोल्ड कैसा होना चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। पहले मेरे पास थोड़ा और मोल्ड था, अब मैंने थोड़ा चेंज कर लिया है। सो ये है जी हमारा जुगाड़ू सा मोल्ड। I think mould वाली जो वीडियो मैंने बनाई है ना वो थोड़ी मिस आउट हो गई है। सो यहाँ पे ना पानी हमने डाला था इसके अंदर और इसके ऊपर रखनी है हमें छलनी। सो सॉरी वीडियो कंप्लीट चुका है। इसके ऊपर छलनी रखनी है। अब छलनी के ऊपर हम Momos रख के स्टीम कर लेंगे। इसका जो ढक्कन है वो थोड़ा डोम शेप वाला है, यानी ऊपर की तरफ उठा हुआ है। सो ईजीली इसके अंदर हमारे Momos स्टीम आउट हो जाएंगे। बाकी इसका पानी अभी ठंडा है, जितनी देर तक ये पानी अच्छे से उबल जाएगा उतनी देर तक Momos रेडी कर लेंगे। उस टाइम तक आवाज़ नहीं था, सो मेरी वीडियो नहीं बन सकी, मैं Momos को फोल्ड करी थी। बाकी ये सिंपल से फोल्ड है और फिर हमने इसको एंजॉय किया था मायोनीज़ के साथ में। बहुत सारी वीडियोज़ में मैंने देखा था कि काफ़ी लोग इसको मायोनीज़ के साथ में खाते हैं, पर ट्रस्ट मी इतना कोई मज़ा नहीं आता मायोनीज़ के साथ में। इससे अच्छा आप सोया सॉस वाली चटनी बना लो, सोया सॉस ऐड करो, उसके अंदर आप लोगों ने थोड़ा सा पानी ऐड करना होता है, थोड़ा सा नमक बैलेंस करने के लिए डाल देना, उससे ज़्यादा बेटर लगते हैं। ओके जी, ओके बाय। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।